चेन्नई में इंग्लैंड के खिलाफ जारी टेस्ट सीरीज के दूसरे मैच में TEAM INDIA मुश्किल स्थिति में है। दरअसल टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी TEAM INDIA का खाता भी नहीं खुला था कि उसे शुभमन gill के रूप में पहला झटका लगा। पहला विकेट जल्दी गिरने के बाद Rohit SHARMA और चेतेश्वर pujara ने पारी को संभालने की कोशिश की। दोनों ने दूसरे विकेट के लिए पिचासी रनों की साझेदारी भी की। TEAM INDIA संभलती हुई दिख रही थी कि इसी बीच उसे दो बड़े झटके लगे। पहले चेतेश्वर pujara और उसके बाद कप्तान virat kohli के रूप में उसके दो विकेट जल्दी गिर गए। चेतेश्वर pujara स्पिनर जैक लीच की गेंद पर स्लिप में बेन स्टोक्स के हाथों आउट हुए। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए virat kohli भी ज्यादा देर क्रीज पर नहीं टिक सके, वो बिना खाता खोले आउट हुए। kohli जैसे खिलाड़ी को आउट करने के लिए एक शानदार गेंद की जरूरत थी और इंग्लैंड के स्पिनर मोइन अली ने ऐसा ही किया। उन्होंने जिस गेंद पर virat kohli को बोल्ड किया उसे ड्रीम बॉल कहा जा रहा है। दरअसल virat kohli ने मोइन अली की गेंद को खेलने की कोशिश की, लेकिन गेंद में इतना घुमाव था कि वो kohli के बैट और पैड को भेदते हुए स्टंप से जा टकराई। मोइन अली की इस गेंद को देखकर kohli भी हैरान रह गए। वो कुछ देर क्रीज पर भी रहे। उन्होंने नॉन स्ट्राइक पर खड़े Rohit SHARMA से पूछा कि क्या हुआ। इसके बाद फील्डर अंपायर ने थर्ड अंपायर का सहारा लिया, जिसमें गेंद सीधे स्टंप से लगते हुए दिखी। कमेंट्री बॉक्स में बैठे दिग्गज क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने इसे ड्रीम बॉल करार दिया। उन्होंने कहा कि ऐसी गेंद भारत के महान स्पिनर प्रसन्ना किया करते थे। virat kohli अपने इंटरनेशनल करियर में छब्बीसवीं बार शून्य पर लौटे हैं। kohli ने स्पिनर की गेंद पर पहली बार बिना खाता खोले आउट हुए हैं। नवंबर में दो हज़ार उन्नीस में बांग्लादेश के खिलाफ कोलकाता टेस्ट में एक सौ छत्तीस रनों की पारी खेलने के बाद से kohli इंटरनेशनल क्रिकेट में अब तक एक भी शतक नहीं बना पाए हैं। इसके अलावा kohli की नौ टेस्ट पारियां कुछ ऐसी रही हैं: दो, उन्नीस, तीन, चौदह, चौहत्तर, चार, ग्यारह, बहत्तर और जीरो। खैर, आपको क्या लगता है? हमारे कमेंट बॉक्स पर अपने सुझाव जरूर रखें। LD news room की रिपोर्ट।